शिक्षक साथियों नमस्कार, मैं हूं राजेंद्र कुमार टांडिया और आप देख रहे हैं lakshit easy tech YouTube channel. दोस्तों, स्कूल शिक्षा विभाग छत्तीसगढ़ रायपुर द्वारा 16 अगस्त 2021 को एक महत्वपूर्ण गाइडलाइन जारी किया गया है। यह गाइडलाइन आकलन के क्रियान्वयन के संबंध में है। आप सभी को ज्ञात है दोस्तों, हमें इस शिक्षा सत्र में तीन आकलन लेना है। पहला है बेसलाइन, दूसरा मिडलाइन और तीसरा है एंडलाइन। इसके अलावा दोस्तों हमें पांच इकाई मूल्यांकन भी लेना है। अब बात आती है हमें anklan kab kab lena hai, कितने कितने अंकों का लेना है तथा आकलित बच्चों को हमें ग्रेड कैसे देना है। ये तमाम जानकारियां आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अब मुख्य बात और बता दूं दोस्तों, आप जो भी आकलन लेंगे उसका रिकॉर्ड संधारण अवश्य करिएगा, क्योंकि इस सत्र में आपको अवलोकन व परीक्षण का सामना करना पड़ सकता है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ये रहा आकलन हेतु दिशा निर्देश। आप इस दिशा निर्देश को अच्छे से अध्ययन कर लेंगे क्योंकि यह आकलन के संबंध में है, यह आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। आगे दोस्तों ये रहा महत्वपूर्ण बिंदु, हमें बेसलाइन आकलन जो है अगस्त माह अर्थात इसी महीने लेना है और यह 30 अंकों का होगा। यह मुख्य रूप से सेतु पाठ्यक्रम पर आधारित है। उसके बाद दोस्तों सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में हमें 10-10 अंकों का इकाई मूल्यांकन लेना है। फिर दिसंबर में हमें विद्यार्थियों का मिड लाइन आकलन लेना है जो 40 अंकों का रहेगा और यह पाठ्यक्रम का 60% हिस्सा होगा। इस बात को ध्यान रखेंगे दोस्तों। उसके बाद जनवरी फरवरी में हमें 10-10 अंकों का फिर इकाई मूल्यांकन लेना है और मार्च में हमें एंड लाइन आकलन लेना है जो 30 अंकों का रहेगा और यह पाठ्यक्रम का 40% हिस्सा होगा। इस प्रकार दोस्तों इस सत्र में हमें कुल 150 अंकों का आकलन लेना है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे है प्रश्न पत्र निर्माण में कक्षा निर-, का निर्धारण और आगे देखिए ये रहा महत्वपूर्ण। इससे पहले हम इस प्रकार का ग्रेड का निर्धारण नहीं किए थे। अब देखिए दोस्तों, आपको इस सत्र में ए प्लस ग्रेड देना है, ए देना है, B plus B, C plus C और डी ई। यह नया ग्रेड है दोस्तों। अब आगे है प्रश्न पत्र का प्रारूप। प्रश्न पत्र की संख्या कितनी होगी, कितने कितने अंक होंगे, ये तमाम जानकारियां आपको इस आदेश में मिल जाएगी। आप इस आदेश को अच्छे से अध्ययन कर लेंगे दोस्तों। उसके बाद है ब्लूप्रिंट। ब्लूप्रिंट भी एक महत्वपूर्ण बिंदु है दोस्तों। ब्लूप्रिंट के बाद है प्रगति पत्रक। इस सत्र हमें इस प्रगति पत्रक को विद्यार्थियों को देना है, तो आप प्रगति पत्रक में भी थोड़ा सा बदलाव हुआ है दोस्तों, आप इस प्रगति पत्रक को भी अध्ययन कर लेंगे। तो साथियों, मैं आपकी सुविधा के लिए इस आदेश को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सेव करके रख दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड ज़रूर कर लेंगे। यह आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। यहाँ पर एक सैंपल पेपर भी दिया हुआ है दोस्तों, ये देखिए, यह सेतु पाठ्यक्रम पर आधारित है। इस सैंपल पेपर का सहारा लेकर आप पेपर निर्माण भी कर सकते हैं। तो साथियों, यहाँ पर देखिए कक्षा चौथी, यहाँ पर कक्षा छठवीं, इस प्रकार से कुछ कुछ अंश यहाँ पर है। आप इसे अच्छे से अध्ययन कर लेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही है दोस्तों। अगर जानकारी पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।